आजम लोग देखेंगे बहुत elementary moment of inertia of a circular ring about an axis passing to the center and perpendicular to the plane. सबसे पहले इसको देखेंगे बहुत छोटा है लेकिन इंपॉर्टन है ये the moment of inertia of a circular ring about an axis passing through the center and perpendicular to the plane to the plane जैसे यहां पर एक्षरी जो रिंग होता है उसका मास रहे कि देखेंगे यहां पर होता है यह आपका R distance पर होता है मास अगरे छोटे से element को हम ले ले यहां पर DM तो लिखा जा सकता है देखें हम लोग अद्रमाल एक elementary मास हो तो उसको लिख सकते है आपका R is equal to DM R square देखें बेशिक फर्मूला है आपका तो यह जो DM DM है देखें छोटटा जो पार्ट है DM DM यह सब को अगर integrate कर दिया जाए तो आपका पूरे का मास मिल जाएगा तो यहां पर हम इसको आगे बढ़ाते हैं यह DM यह R तो आपका fix रहेगा तो इस पॉइंट से अप लोकस पढ़े होंगे जितना भी मास है वो equal distance है from this point इस तरह भी दिखाए जा सकता है देखिए यहां पर यह इसके बाटमरू निकाल रहे हैं यह आपका axis है और यह आपका जोए कि R distance है और यहां हम लोग DM ले रहे हैं I R square बाहर हो जाएगा यह होगा DM DM का integration क्या होगा M हो जाएगा I equal to कितना होगा MR square हो गया यह आपका निकल गया moment of inertia of a circular ring about an axis passing through the center and perpendicular to the plane यह बहुत छोटा है वेकिन आपको ध्यान रखना है यह बेशी के देखिए लिए लुए लुए लुए